आज हम मटर की चाट बनाने जा रहे हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम मटर लिया था। मैंने इसे रात भर पानी में भिगो कर रख दिया था। फूलने के बाद मटर हमारी इस तरह से हुई। मैंने इसे कुकर में डालकर चार सीटी लगा दिया था और कुकर में मटर डालते समय मैंने एक चम्मच नमक और आधा चम्मच हल्दी डाला था। चाट बनाने के लिए गैस पर सबसे पहले हम एक कढ़ाई रखेंगे। इसमें मैंने दो चम्मच सरसों का तेल लिया है और तेल एकदम अच्छे से हमारा गर्म हो जाएगा। मैं इसमें एक चम्मच जीरा और आधा चम्मच हींग डालकर इसे थोड़ा चटका लूँगी और दो मैं यहाँ पर तेज पत्ते ले रही हूँ। अदरक और लहसुन को मैंने थोड़ा बारीक कूट लिया है। इसे मैंने एक चम्मच लिया है और इसे अच्छे से हम एक मिनट के लिए भून लेंगे। ये हमारा भुन गया है। अब मैं यहाँ पर दो मीडियम साइज़ का प्याज थोड़ा बारीक काट ली हूँ। इसे भी मैं दो मिनट के लिए भुनूँगी। ये हमारा भुन जाएगा। उसके बाद मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को काट लिया है। इसे भी डालकर मैं दो मिनट के लिए भुनूँगी। मैं इसमें नमक और हल्दी डाल रही हूँ। नमक मैंने एक बड़ा चम्मच लिया है और आधा चम्मच हल्दी, एक बड़ा चम्मच गरम मसाला और एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसे भी मैंने दो मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है। अब मैंने ये जो मटर बॉयल करके रखा था, इसे डालकर अच्छे से दो मिनट के लिए भुनूँगी। उसके बाद मैं इसमें एक गिलास पानी डालकर इसे पाँच छः मिनट के लिए अच्छे से ढककर एकदम पका लूँगी, जिससे कि सारे मसाले हमारे मटर में मिक्स हो जाएँ। हमारे पक रहे हैं, तब तक हम टिक्की की तैयारी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ का आलू बॉयल किया था। इसे हम एक मैसर की हेल्प से मैश कर लेंगे। आप एक ग्रेटर से भी आप इसे ग्रेट कर सकते हैं, जिसे हमें एकदम गुठली फ्री आलू चाहिए। अब हम आलूओं को अच्छे से एकदम मैश करके इसमें मैं नमक स्वाद अनुसार डालूँगी। मैं एक चम्मच यहाँ पर नमक ले रही हूँ और दो चम्मच मैं यहाँ पर कॉर्नफ्लावर ले रही हूँ। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर ना हो तो आप यहाँ पर ब्रेड ले सकते हैं। ब्रेड को छोटे छोटे टुकड़ों में आप काट के आलू में मैश करके इसे 10 मिनट के लिए रख देंगे और फिर बाद में हाथों से मिक्स कर लेंगे तो बहुत अच्छा हमारे टिक्की का टेस्ट भी अच्छा होगा और बन भी जाती है। मैंने इसे एकदम अच्छे से मैश कर लिया है। अब हम इसे टिक्की बनाएँगे। ये हमारे हाथों पे थोड़ा चिपकेगा तो इसलिए हम थोड़ा सा अपने हाथों पर तेल लगा लेंगे। तेल लगाने से हमारे हाथों पे ये जो मैंने यहाँ पर आलू मिक्स करके रखा है वो चिपकेगा नहीं, बहुत अच्छे से हमारी टिक्की का शेप बनेगा। तो इस तरह से आपको जितने बड़े साइज़ का टिक्की बनाना है उतना आप आलू का पोर्शन लीजिए और इस तरह से हमें एकदम इसे गोल करना है और फिर जिस तरह से टिक्की बनती है उस तरह से थोड़ा सा प्रेस करके इस तरह से इसके किनारों को हम अच्छे से बना के रख लेंगे और इसी तरह से हमारी टिक्की तैयार हो जाएगी। गैस पर हम एक पैन या तवा रखेंगे। इसमें मैं एक चम्मच घी डालूँगी। आप चाहें तो इसके जगह पे रिफाइंड भी ले सकते हैं, लेकिन घी से टिक्की का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो एक बार आप इस तरह से ज़रूर बना कर देखिए। अब मैंने जो इसमें टिक्की बना कर रखी है उसे डालकर इसे हम एकदम लो फ्लेम पर पाँच से छः मिनट के लिए पकाएँगे, जिससे कि एकदम चारों तरफ़ से हमारी टिक्की एकदम अच्छे से क्रिस्पी बने। तो चार से पाँच मिनट हो गए हैं, अब हम अपनी टिक्कियों को पलट लेते हैं और देखते हैं हमें एकदम प्यारा सा गोल्डन सा एकदम इसमें कलर चाहिए। तो ये देखिए हमारी टिक्की का कलर कितना अच्छा आया है।
हमारी टिक्की रेडी हो रही है, हम छोलों को चेक कर लेते हैं और छोले हमारे देखिए हो चुके हैं। इसमें मैंने थोड़ा सा ग्रेवी रखा है, अब मैं थोड़ा सा हरा धनिया डालकर इसे सर्व करूँगी। टिक्की भी अभी हमारी हो चुकी है, अब इसे हम एक प्लेट पर निकाल लेते हैं। प्लेट में सबसे पहले हम छोले निकालेंगे और उसमें मैंने ये आलू की जो टिक्की बनाई थी एक मैं इसमें लूँगी। अब इसमें मैं हरे धनिया की चटनी डालूँगी, उसको मैंने थोड़ा सा पुदीना और हरा मिर्च डालकर अच्छे से पीस लिया है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इमली की चटनी, इमली की चटनी भी मैंने इमली और गुड़ से बनाया है। और इसके बाद मैं इसके ऊपर थोड़ा सा ये मेरे पास सेब है, ये मैं डालूँगी। आपके पास जो चीज़ें अवेलेबल हों आप इस तरह से इसमें डालकर खाएं। और उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा दही डालूँगी। मैंने दही को एकदम अच्छे से फेंट लिया है, इससे भी टेस्ट हमारे चाट में बहुत अच्छा आता है। तो आप दही डालकर ज़रूर एक बार अपने चाट को ट्राई करिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। अब इसको गार्निश करने के लिए मैं थोड़े से यहाँ पर ऑनियन, थोड़ा सा टमाटर और उसके बाद मैं थोड़ा सा इसमें हरी मिर्च को एकदम स्लाइस बारीक काट ली हूँ, थोड़ा सा मैं यहाँ पर अदरक डाल रही हूँ। आपके पास जो भी चीज़ें अवेलेबल हों आप वो डालकर इसमें चाट को एंजॉय कर सकते हैं। और ये चाट हमारी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you.